आप देख रहे हैं रास्ट्रिय हिंदी न्यूज जुट गई है उत्रप्रदेश के हातरस जले में एक पुलिस कर्मी ने फर्जी डॉक्यमेंट के आधार पर पुलिस विवाग में नौकरी प्राप्त करने का मामला सामने आया है अब जब जाश परताल होने के बाद यह बात सामने आई है कि उसने जन्मतिती बदलकर और पुलिस कर्मी हातरस जले के मुरसान थाने में तैनात है लेकिन जब इस पुलिस कर्मी के खलाब मुकदमा दर्ज हो गया तो वे डूटी से गायब हो गया साल 2018 में सीधी भर्ती के तेयर जीतेंद्र मले पुत्र धर्मपाल सिंग निवासी चायंसा थाना जर्चा जिला गौ परताल की तो ये बात सामने आई कि उसने दस्तावेजु में अलग-अलग जन्तुटी दिखा कर सरकार के साथ धोका धड़ी के पुलिस विवाग में नौकरीब हासल की है इस बारे में पुलिस अदिक्षक ने भी जाज परताल की थी और आउपों की पुस्टी हुई थी के इस दर्ज होने के बाद से ही पुलिस कर्मी फरार है फरसी डॉक्यमेंट के आधार पर यूपी पुलिस में नौकरीब पाने वाले सिपाही के खिलाव कोतवाली हातरस केट में मुकदमा दर्ज कराया गया इस समय पुलिस कर्मी की मुरसान थाने में तैनाती है लेकिन जब स में उसके खिलाफ मुकादमा दर्ज हुआ है वो थाने से गाइब हो गया है अब हात्रस पुलिस उसकी तलाश कर रही है